नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news में और राकेश। पटना वासियों को CM नीतीश ने सौगात दी है। मुख्यमंत्री ने जेपी गंगा पथ के फेज थ्री सड़क का उद्घाटन किया। CM ने गाय घाट से कंगन घाट तक की सड़क का उद्घाटन किया है। अब सत्रह किलोमीटर का जेपी गंगा पथ बनकर तैयार हो गया है। पहले चरण में चौबीस जून दो हज़ार बाईस को मुख्यमंत्री ने दीघा से पीएमसीएच तक का लोकार्पण किया था। दूसरे चरण में चौदह अगस्त दो हज़ार तेईस को पीएमसीएच से गाय घाट तक लोकार्पण किया था। वहीं अब तीसरे चरण में गाय घाट से कंगन घाट तक का निर्माण पूरा हो गया है। गाय घाट से कंगन घाट तक आवागमन शुरू होने से लोग आसानी से गुरुद्वारा तक जा सकेंगे। अब अशोक राजपथ में जाम का सामना करना पड़ता है। डबल डेकर निर्माण के कारण कई जगह आवाजाही पर रोक भी है। ऐसे में पटना सिटी के इलाके में लोगों को जाने में जेपी गंगा पथ से काफी सुविधा हो जाएगी। कंगन घाट में चार सौ मीटर लंबा अप्रोच रोड भी निर्माण किया गया है। अशोक राजपथ को जोड़ने के लिए कृष्णा घाट के पास अप्रोच पथ बन रहा है।
नीतीश कुमार अभी कंगन घाट पहुंचे हैं, जहां पर वो जेपी गंगा पथ का लोकार्पण करेंगे। और यहां तस्वीरों में आप देखिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को, कारकेड उनका, और जो जेपी गंगा पथ है उसका कंगन घाट में लोकार्पण करेंगे।
संकल्पित होकर शहरवासियों को विगत दो वर्षों से निरंतर नई सौगात देने के साथ साथ इस वर्ष के दिसंबर माह में परियोजना को दीदारगंज तक पूर्ण करने हेतु प्रतिबद्ध है।
जो गाय घाट से कंगन घाट की जो दूरी है तीन दशमलव चार किलोमीटर की,
माननीय मुख्यमंत्री महोदय श्री नीतीश कुमार जी की दूरदर्शी सोच से दीघा के गांधी मैदान के बीच जेपी गंगा पथ के दोनों तरफ समग्र उद्यान विकसित किए जाने के साथ साथ जेपी गंगा पथ परियोजना को पूर्व दिशा में बख्तियारपुर एवं पश्चिमी दिशा में भोजपुर आरा तक विस्तारित करने हेतु योजना है।
उसका लोकार्पण होना है। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को आप तस्वीरों में देख सकते हैं और डिप्टी सीएम, दोनों डिप्टी सीएम बिहार सरकार के सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा, उन्हें भी आप तस्वीरों में देख सकते हैं जो अभी-अभी कंगन घाट पहुंचे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अभी लोकार्पण करेंगे उस ड्रीम प्रोजेक्ट का जिसका सपना उन्होंने पटनावासियों को दिखाया और जिसके बारे में लगातार वो बोलते रहे कि जाम की समस्या आपको दूर होगी, पटना से सीधे पटना सिटी तक आपको पहुंचने में दिक्कतें नहीं होंगी।
बढ़ता बिहार बदलता बिहार का मूल मंत्र यथार्थ में परिवर्तित होता दिख रहा है और माननीय मुख्यमंत्री महोदय का आगमन हो चुका है। अभिनंदन और बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय श्री विजय कुमार सिन्हा जी, हमारे माननीय अध्यक्ष बिहार विधानसभा, सभी का बहुत बहुत स्वागत।
इसके लिए ये मरीन ड्राइव पर ये नया गंगा पथ का निर्माण हुआ है।
हमारे माननीय
और ये तस्वीरें देखिए जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लोकार्पण करने पहुंचे हैं और मुख्यमंत्री के साथ उनके मंत्रिमंडल में दोनों डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा आपको लगातार तस्वीरों में दिखाई पड़ रहे हैं।
धन्यवाद सर। हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय श्री सम्राट चौधरी जी का भी बहुत बहुत स्वागत है। और इस अवसर पर हम देख पा रहे हैं हमारे माननीय सांसद श्री रविशंकर प्रसाद सर का भी आगमन हो चुका है, उनका भी बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन।
और ये तस्वीरें हैं जहां पर सबको इंतजार था कि इस सड़क का आ, लोकार्पण होगा, ये आम लोगों के लिए सड़क खोल दी जाएगी।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय द्वारा इस महत्वाकांक्षी परियोजना के कारण ही जेपी गंगा पथ कॉरिडोर सुगम यातायात के साथ साथ पर्यटन, मनोरंजन, आर्थिक, सामाजिक आदि क्षेत्रों में अपनी अभूतपूर्व छवि प्रदान कर रहा है।
सबसे भीड़ भाड़ वाले इलाके पटना सिटी अगर आपको पहुंचना है तो अब आप भीड़ भाड़ वाली सड़क से अलग मरीन ड्राइव के जरिए आप इस स्थान तक यानी कंगन घाट तक पहुंच सकते हैं।
हम देख पा रहे हैं हमारा बढ़ता बिहार को, हमारा बदलता बिहार को, और हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय की ये दूरगामी सोच है कि आज।
यानी जेपी सेतु से जो दीघा घाट है वहां से इसकी दूरी जो है तकरीबन पंद्रह दशमलव चार किलोमीटर है जो ये सड़क है जिसे मरीन ड्राइव कहते हैं।
यातायात, पर्यटन, साथ ही साथ मनोरंजन, आर्थिक तथा सामाजिक विकास हो रहा है। हर क्षेत्र में बिहार आगे बढ़ रहा है और दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की के पथ पर हमारा बिहार आगे बढ़ता जा रहा है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ये ड्रीम प्रोजेक्ट कहा जाता है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पहले कई बार कहते रहे हैं कि पटना के लोगों को जाम से सौ फीसदी मुक्ति दिलाने के लिए ये जो सड़क है वो सहायक होगी।
जेपी गंगा पथ का दीघा में जेपी सेतु तथा गाय घाट में बिस्कोमान गोलंबर के समीप महात्मा गांधी सेतु से संपर्कता हो जाने से उत्तर बिहार से दक्षिण बिहार के बीच आवागमन और भी सहज हो गया है।
गंगा नदी के ऊपर बना ये पुल जिसे मरीन ड्राइव कहा जाता है और ये दीघा घाट से कंगन घाट तक की दूरी पंद्रह दशमलव चार किलोमीटर।
हम आपको बता दें कि जेपी गंगा पथ परियोजना का कार्य लगभग तिरानवे प्रतिशत पूर्ण किया जा चुका है।
जो तीसरा फेज है उसमें गाय घाट से लेकर कंगन घाट के बीच के पथांश का ये लोकार्पण है जो तकरीबन तीन दशमलव चार किलोमीटर है।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय, कार्य जो यहाँ पर निर्माण कार्य हुआ है उस परियोजना से संबंधित जेपी गंगा पथ परियोजना, उस कार्य की समीक्षा देखें।
लगातार हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये कंगन घाट की तस्वीर है जहां पर सारी तैयारी चल रही है।
श्रीनाथ जी,
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अभी पहुंचे हैं और यहां पे ऑफिशियली इसका उद्घाटन लोकार्पण किया जा रहा है।
श्रीनाथ जी, आप जहां कोई हैं आप आ जाइए।
ये देखिए सीधी तस्वीरें जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार साथ में दो डिप्टी सी एम बिहार सरकार के, जिसमें विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी को आप देख सकते हैं। तमाम सुरक्षा कर्मियों के बीच और अधिकारियों के साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिखाई पड़ रहे हैं। ये वो तस्वीर है जिसका लंबे समय से लोगों को इंतजार रहा। जो लोग पटना से पटना सिटी के रास्ते आने में जिनको काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती थी, अब वो इस नई सड़क के जरिए जो पुल का निर्माण हुआ इसके जरिए आप बहुत आसानी से पंद्रह किलोमीटर का सफ़र महज पाँच मिनट के अंदर में आप तय कर सकते हैं, जिसे आधे घंटे से एक घंटे का समय लगता था।
हम देख पा रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय के साथ साथ हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय सर माननीय मंत्री पथ निर्माण विभाग श्री विजय कुमार सिन्हा जी, माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय श्री सम्राट चौधरी जी, हमारे माननीय अध्यक्ष बिहार विधानसभा श्री नंदकिशोर यादव जी, साथ ही साथ माननीय सांसद श्री रविशंकर प्रसाद जी, इसके अलावा हमारे जिलाधिकारी पटना डॉक्टर चंद्रशेखर जी और कई वरीय पदाधिकारी, विभागीय पदाधिकारी यहाँ उपस्थित हैं।
तो आप ये कह सकते हैं कि ये वो तस्वीर है जो पटना वासियों के लिए सुखद और कह सकते हैं कि बेहद संतोषजनक ये तस्वीर है, जो कि आप कह सकते हैं कि आ, पटना के लोगों को बहुत दिनों से इसका इंतजार था।
हमारे बीच हम देख पा रहे हैं श्री आनंद किशोर सर का भी नगर विकास आवास विभाग के प्रधान सचिव, उनका भी आगमन हो चुका है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लोकार्पण करते हुए, और ये तस्वीरें हैं कंगन घाट की, जहां तक अभी इस पथांश का कार्य पूरा हुआ है।
सभी सम्मानित माननीय अतिथियों का आज पथ निर्माण विभाग बिहार सरकार Bihar state road development corporation द्वारा आयोजित जेपी गंगा पथ के गाय घाट बारह दशमलव एक किलोमीटर से कंगन घाट पंद्रह दशमलव पाँच किलोमीटर के पथांश के लोकार्पण कार्यक्रम में अभिनंदन है, स्वागत है।
अभी इसके आगे Didarganj तक ये सड़क जानी है, जो तकरीबन यहां से पांच किलोमीटर के दूरी पे है। ये जिस पथ का लोकार्पण हो रहा है, दरअसल ये मार्च दो हज़ार तेईस तक इस कार्य को पूरा हो जाना था, लेकिन देरी हुई है। और फिर से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का।
जेपी गंगा पथ परियोजना के शेष कार्यों की समीक्षा से देखने के पश्चात माननीय मुख्यमंत्री महोदय और अन्य माननीय अतिथिगण आकर अपना स्थान ग्रहण करेंगे।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लोकार्पण कर दिया है। और उसके बाद वो सामने दिखाई पड़ रहे हैं, जिसमें कि मुख्यमंत्री के साथ में तमाम उनके अधिकारी, पटना के डी एम, कमिश्नर दिखाई दे रहे हैं, साथ में डिप्टी सी एम विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी भी दिखाई दे रहे हैं।
साथ में ही हमारे अपर मुख्य सचिव महोदय पथ निर्माण विभाग श्री प्रत्यय अमृत सर और सभी गणमान्य अतिथियों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन।
तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसका ऑफिशियली लोकार्पण कर दिया है। विधानसभा अध्यक्ष नंदकिशोर यादव, जिनका ये विधानसभा क्षेत्र माना जाता है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है कि इनके आ, लिए ये बेहद महत्वपूर्ण है। तो ये लगातार हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश।
पथ निर्माण विभाग बिहार सरकार और Bihar state road development corporation की तरफ से उपस्थित माननीय मुख्यमंत्री महोदय, माननीय उप मुख्यमंत्री महोदय गणों का माननीय।
वासियों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तरफ से ये बड़ी सौगात दी गई है। जेपी गंगा पथ फेज थ्री का उद्घाटन आज कर दिया गया है और इसी के साथ राजधानी वासियों की बड़ी सौगात, गायघाट से कंगन घाट तक जाना अब आसान हो गया है। पहले ये दूरी दीघा से गायघाट तक की थी, लेकिन अब अब जो किलोमीटर है थ्री पॉइंट समथिंग किलोमीटर आगे बढ़ा दिया गया है। इस पुल का उद्घाटन अब नीतीश कुमार ने कर दिया है। जेपी गंगा पथ फेज थ्री का उद्घाटन कर दिया गया है। अभी दीघा से गायघाट तक गाड़ियां जो है चल रही थी, अब कंगन घाट तक गाड़ियां चलेंगी। पटना वासियों को इसी के साथ बड़ी सौगात दी गई है। उद्घाटन के मौके पर मुख्य अतिथि के तौर पर विधानसभा अध्यक्ष नंदकिशोर यादव, दोनों डिप्टी सी एम नंद यहां पर नजर आए। सम्राट चौधरी, विजय कुमार सिन्हा भी साथ में थे। तेरह मई को गंगापथ के कंगन घाट के रास्ते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी गुरुद्वारा पहुंचे थे। तब उस वक्त उद्घाटन नहीं हुआ था, लेकिन अब राजधानी वासियों के लिए भी अब ये जो पुल है वो खोल दिया गया है। आज से जो आवागमन है वो शुरू हो जाएगा। अब गायघाट से कंगन घाट के बीच लोगों के आने जाने की जो सुविधा है वो मिल जाएगी। पथ निर्माण निगम के अधिकारियों के मुताबिक गायघाट से कंगन घाट के बीच एलिवेटेड रोड पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया है और उद्घाटन होने के बाद इस पर ट्रैफिक का परिचालन भी शुरू हो जाएगा। यानी कि उद्घाटन हो गया है और इस पर जो परिचालन है वो भी आज से ही शुरू कर दिया जाएगा। तो बता दें कि अब पांच किलोमीटर का जो हिस्सा है जेपी गंगा पथ दीघा से दीदारगंज तक का बीस किलोमीटर बीस पॉइंट पाँच किलोमीटर है।
आपको और कुछ देना होगा सरकार को, आप नहीं कर रहे हैं, हम और दिलवाते हैं। ए, कहाँ गए? चलिए कुछ बात हो तो कहाँ गए? हमरा बात बात प्लीज इसी साल करवा दीजिए सर। और जब कर दीजिएगा तो इतना बढ़िया लगेगा कि लोग यहाँ से वहां जाएगा। अब रास्ते में थोड़ा दूर खाली जाए, ठीक है। और यहाँ तो जो बना रहे हैं तो आप लोग बना देंगे, इसके आगे जाएंगे बख्तियारपुर के आगे, और उसके बाद जाएंगे।
मोबाइल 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 डाउन के डाउन के थोड़ा सा उधर कीजिए ना।
नहीं आगे मोकामा तक, मोकामा में गंगा नदी पर सबसे पहला ब्रिज बना था, समझे?
माइक आगे रखिए।
पूरे बिहार में एक ही बार पहला बार बना था। जब हम लोगों का उम्र क्या था, हम लोग स्कूल में पढ़ते थे, हमारे पिताजी वो सब जब दिखवाए थे, आज तक हम तो देखते हैं ना उसका एक चीज बना था। क्या है, वास्तविक की ना बात है। तो बात वो बन गया था, तो इसीलिए हम कहें कि वहां तक जाएं, इधर हम लोग उधर तक जाएं, अभी तो आरा तक तो सबको कितना सुविधा होगा।
शेरपुर आरा तक ले जी जी बनवाते हैं सर।
अरे आरा में जाएगा तो फिर उधर वाले जितना नॉर्थ बिहार के लोग
करवाते हैं सर, काफी फायदा हो जाएगा सर।
और उधर देखिए तो बीच में जाएगा उसको फायदा, अभी फायदा, और उधर जो चला जाएगा तो तीनों से कितना फायदा होगा आने जाने का। सोचिए जितना समय लगता है आने जाने में उससे कम समय लगेगा। है? आज तक कहीं बना है देश में पूरा गंगा नदी के किनारे इतना इतना हम लोग ना बारह के बाद तेरह से शुरू करवाए, कभी करिए नहीं इसमें।
हो जाएगा सर,
है? क्या
हम कराते हैं सर,
वो वाला हुआ उसमें तो अरे वो वाला जो आप सुनिए, वो लोग बना रहे थे तो हम लोग तो बैठ बैठ करके कब तक किए थे बोला हम लोग तक है।
अरे संजय,
अरे ग्यारह बारह का बात कर रहे हैं जी, उसी समय से कर रहे हैं। अरे बहुत ज्यादा
अरे साइड होइए ना बॉस आप लोग।
इसीलिए प्लीज करिएगा ना।
अरे सर हम सर हम बोल सर हम बोल रहे हैं सर।
ना ना हम पैर
सर नहीं सर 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 अरे सर सर अरे सर अरे सर मैं मैं
करवा
अरे सामने से हटिए ना बॉस।
अरे नहीं सर, अरे सर करेगा सर, अरे करेगा
इधर आइए, प्रेस के सामने करिए, करेंगे। आइए
Srinath, come this side. Srinath, you come this side. Srinath, you come this side.
आइए, अरे इधर लाइए, आइए
उसका लाइन इधर इधर लाइन है। श्रीनाथ आप इधर आओ ना।
आइए आइए आइए, बोलवाइए, आइए, बोलो, कर दीजिएगा ना इस साल अगला भी।
सर, जैसे सीएम साहब ने आदेश, माननीय सीएम साहब ने आदेश दिया है, हम लोग इस साल तक दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक अंत तक लेके जाने के प्रयास ठोस प्रयास करें।
बहुत अच्छा कर दीजिए। अब आपको और कुछ मदद चाहिए,
घबरा रहा है सर,
सब घबरा रहा है। आपको जरा भी मदद और चाहिए, सुनो दे देंगे।
करंट है भाई, हटिए।
रेडी है।
अरे आप तो सब सुनिए रहे हैं, ये बन जाएगा कितना अच्छा होगा। हम तो ही ना करें नॉर्थ बिहार उसके रहने वाले लोगों को पटना आने के लिए या कहीं भी जाने के लिए कितना सुविधा होगी, इसी के लिए ना हम लोग बनवा रहे हैं जी। इसको हम लोग बनवा रहे हैं। तब तो था यहाँ तक, और वो बख्तियारपुर तक में एक बन रहा था बहुत पहले से, वहां तक बख्तियारपुर से चार किलोमीटर आगे तक, उसका नाम है बख्तियारपुर।
करजान, करजान सर, बख्तियारपुर।
अरे नाम तो हम बराबर कहते हैं, बख्तियारपुर मत रखिए उसका, उसके आगे है चार मिनट आगे पाँच किलोमीटर, तो वहां तक
नहीं नहीं, करजान हाँ हाँ, करजान है, हाँ करजान, करजान है सर,
करजान से ताजपुर
करजान से।
और उसका फिर मोकामा तक का
समस्तीपुर,
जी जी हाँ सर, वहाँ से बना था
वो सबसे पुराना है, गंगा नदी पर सबसे पहला बना था।
राजेंद्र सेतु जब बना था।
राजेंद्र सेतु,
ये बात था बासठ की बात, sixty two, nineteen sixty two. हम चाहते हैं वहां तक जाने का, और इधर हम लोग यहाँ तक बनवा दिए
शेरपुर सर, इसको कोइलवर तक ले जाना।
तो इधर भी ले जाएंगे। तो सब जगह से सोच लीजिए कि नॉर्थ के अलग अलग इलाकों से लोगों को यहाँ पर आने में कितनी सुविधा होगी। और बाहर तो कई बना रहा है ना, प्लेन बन रहा है ना, प्लेन कर रही है सड़क, तो उसी तरह से कि यह भी होगा तो लोगों को कितनी खुशी होती है इधर जाने से।
तीन रोड हो जाएगा
जब सब देखते रहता है गंगा नदी, कितना अच्छा लगता है। तब देख लिए ना हम उसको कितना कहें करने वाले।
सर।
हमको था कह दिया था इस बार फरवरी तक, तब देर हुआ, हम बराबर कहते काहे कर रहे हैं, और वही देर करता है इसलिए लोग देर कर दिए, तो कह दिए हैं कि कर देंगे। देखिए पाँच मिनट बैठ जाए नगर विकास वाले भी आगे हैं तो बात आइए।
आप चाहते हैं कि चुनाव से पहले हो जाए? आप चाहते हैं कि चुनाव से पहले हो जाए? हाँ हाँ, चुनाव पहले।
तो ये बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं, जहां पटनावासियों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ी सौगात दी है। दीघा से अब कंगन घाट तक जाना आसान हो गया क्योंकि जेपी गंगा पथ फेज थ्री का उद्घाटन आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कर दिया। और इसी के साथ जो पटना वासियों को ये बड़ी सौगात के रूप में देखी जा रही है। और इसके पहले जेपी गंगा पथ से दीघा और उसके बाद अशोक राजपथ पीएमसीएच तक की रास्ता था, लेकिन अब कंगन घाट तक अब आवाजाही है वो की जा सकेगी। और इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए kashish news. नमस्कार।